Hello friend and welcome to fillerform आपका स्वागत है हमारे चैनल में। दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे कि अभी तक जो net exam का पेपर हुआ है उसमें किस यूनिट में से कितने क्वेश्चन अभी तक पूछे गए उस बारे में बात करेंगे। इससे आपको पता लग जाएगा कि कौन सी यूनिट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते, पूरा वीडियो देखना, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब और साथ में आप दोस्तों हमें व्हाट्सएप पे भी ग्रुप पे ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों अभी हमारा पूरा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है और अभी हमारा जो मेन फोकस है वो है मॉक टेस्ट सोल्व करने में। तो दोस्तों आप प्ले स्टोर से हमारा जो एप्लीकेशन है fillerform वो डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर से। लिंक <coughs> लिंक मैंने मेंशन कर दिया है जहाँ से आप डाउनलोड कर पाओगे। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मॉक टेस्ट हो गए, एमसीक्यू हो गए, पीवाईक्यू और लाइव क्लासेस सारे वीडियो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो यहाँ पर मॉक टेस्ट होते हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। चलिए बात करते हैं अब दोस्तों हमारी सारी क्लासेस की। तो आपको ये क्लासेस कहाँ मिलेगी? तो दोस्तों आप जैसे ही हमारे चैनल पे जाओगे आपको यहाँ पर सारी क्लासेस मिल जाएगी। फर्स्ट यूनिट, सेकंड यूनिट, सारी यूनिट के साथ आपको एमसीक्यू क्यूज भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। चलिए बात करते हैं अब यहाँ पर कि किस यूनिट में से कितने क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। दोस्तों इसे अगर हम ugc की बात करें, यहाँ पर एवरेज होता है कि हर यूनिट में से पाँच क्वेश्चन आपको देखने के मिलेंगे। अगर हम फर्स्ट यूनिट की बात करें तो 2018 जुलाई की बात करें तो यहाँ पर पाँच क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिले थे। दोस्तों यहाँ पर पाँच क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिले थे, फिर चार, फिर सात, फिर सात, फिर छः, फिर सात, छः, चार, चार, आठ, दो। ठीक है, तो दोस्तों हम लास्ट बात करेंगे यहाँ पर 18 से अगर हम चलते हैं लास्ट 2010 तक हम बात करेंगे तो एवरेज देखा जाए तो दोस्तों पाँच क्वेश्चन से ज़्यादा पूछे जाते हैं। यस, फर्स्ट यूनिट में से दोस्तों पाँच से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलता है, इसलिए बोलते हैं कि फर्स्ट यूनिट काफ़ी इंपॉर्टेंट है और सेकंड यूनिट भी। अगर हम सेकंड यूनिट की बात करें तो दोस्तों यहाँ से 2018 जुलाई में पाँच छः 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 चार छः पाँच चार, मतलब अगर आप एवरेज देखोगे तो छः से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है। तो फर्स्ट यूनिट में से सेकंड यूनिट में से छः से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है। अगर दोस्तों हम यूनिट थर्ड की बात करें जहाँ पर हमारा पैसेज होता है वहाँ तो पाँच क्वेश्चन देखने को मिलेंगे मिलेंगे, ये हंड्रेड परसेंट। आप देखोगे यहाँ पर चार क्वेश्चन कहीं भी नहीं है। अगर आप दोस्तों देखोगे चार क्वेश्चन कहीं भी नहीं है ना, यस। अब हम बात करेंगे यूनिट नंबर फोर्थ की, जहाँ इंग्लिश की होती है। दोस्तों यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन तो देखने को नहीं मिलते, फिर भी चार क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। 2018 जुलाई में चार क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिले थे। फिर पाँच छः छः पाँच चार तीन चार तीन चार तीन चार पाँच चार दो तीन छः, मतलब दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा क्वेश्चन देखने को नहीं मिलते, चार क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो अभी तक first unit second unit important है। अब हम बात करेंगे मैथ एंड रीजनिंग की, तो दोस्तों यहाँ पर पाँच से ज़्यादा देखने को मिलते हैं, पाँच पाँच छः छः पाँच छः छः सात, मतलब अगर एवरेज देखा जाए तो पाँच छः का एवरेज यहाँ पर बनता है। अगर हम लॉजिकल रीजनिंग की बात करें तो दोस्तों यहाँ भी पाँच छः क्वेश्चन देखने को आपको मिलते ही मिलते हैं। अगर हम आईसीटी की बात करें तो दोस्तों आईसीटी में पाँच चार पाँच छः छः इतने क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो अगर हम दोस्तों सिंपल सी बात मैं आपको बताऊं तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो यूनिट होती है फर्स्ट एंड सेकंड यूनिट है, जहां से आपको ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अगर हम एनवायरनमेंट की बात करें साइंस की, तो यहाँ भी ज़्यादा क्वेश्चन देखने को नहीं मिलते हैं। और अगर हायर एजुकेशन की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर देखो कि 2018 में 3 3 5 5 7 6, मतलब ज़्यादा इतना एवरेज आपको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ये पीडीएफ जो ये स्क्रीनशॉट है मैं हम, हमारे व्हाट्सअप ग्रुप पे आपको सेंड कर दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लेना। और अगर कोई भी दोस्तों आपके डाउट कोई क्वेरी हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हो। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। Have a nice day, take care.